नमस्कार, आप सभी पशुपालक भाइयों को आपका अपना यूट्यूब चैनल pashupalan jankari में स्वागत है। पशुपालक भाई, जब मैं फील्ड में घूमता हूँ तब ज़्यादातर पशुपालक भाई मिलते हैं और सब लोगों का एक ही शिकायत है कि डॉक्टर साहब, आगे शायद हम लोग ये पशुपालन का जो सा बिजनेस है ये हम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये हमारा पीढ़ी दर पीढ़ी का बिजनेस है, क्योंकि पशु हमारा परिवार का एक मेंबर है, इसको हम घर में पाल रहे हैं, सुख दुख में ये हमारा साथ देता है। लेकिन आज ऐसा परिस्थिति आ गया कि डेली का डेली ये पशु का जो सा दाना, हरा चारा, सूखा चारा, इसका रेट डेली का डेली बढ़ रहा है। लेकिन जो दूध हम लोग पैदा कर रहे हैं, जो दूध हम बाज़ार में बेचने के लिए जाते हैं, या तो ये दूध का कंपनी को जब हम देते हैं तो उसका रेट जो है फिक्स है, वो उस हिसाब से बढ़ता नहीं है। तो आज ऐसा परिस्थिति आ गया कि महीने के आखिर में जब हम हिसाब किताब लगाते हैं तब हमारा ये मजदूरी तो छोड़ दीजिए, जिस ज़मीन पे हमने जो है शेड बनाया उसका किराया तो छोड़ दीजिए, जिस जहाँ जो हम पानी पानी पिला रहे हैं, बिजली का बिल वो सब छोड़ दीजिए, जो हम उनको खिला रहे हैं और जो हम दूध बेच रहे हैं उसमें घर से ही पैसा जा रहा है। तो ऐसा नौबत आ गया कि जो अगला पीढ़ी है वो लोग भी ये पशुपालन बिजनेस से जो है इनका मोह भंग हो रहा है। तो ऐसा कोई तरीका बताइए कि जो है ये पशुपालन बिजनेस से हम लोगों का भी मुनाफा हो जाए और हम लोग जो है इस पशुपालन में जो है रुचि रखें। तो पशुपालक भाई, ये आप लोगों का जो सा शिकायत है ये एकदम सही है, क्योंकि ये पशु का जो सा दाना, इसका हरा चारा, इसका सूखा चारा, ये ऐसा व्यापारी के हाथ में जाके ये बंद हो गया है कि सुबह होते ही आपको पशु को ये हरा चारा, सूखा चारा और दाना खिलाना पड़ेगा। तो जब आप इसको खरीदने जाते हैं दुकान में तो ये जो सा व्यापारी लोग हैं ये लोग आपका ही इंतज़ार करता है, क्योंकि आपको ये चीज़ खरीदना है तो वो लोग अपना मुंह मांगे जो है उसका रेट लगाते हैं। और वो लोग ये बहाना बनाता है कि ये चीज़ का जो है शॉर्टेज है, लेकिन ऐसा कोई नहीं है, कोई किसी चीज़ का शॉर्टेज नहीं हो रहा है, क्योंकि ये व्यापारी लोगों को उनको कंट्रोल करने में जो है कोई जो है कामयाब नहीं हो रहा है। उनका ऐसा साठगांठ हो रहा है कि वो लोग अपने हिसाब से जो है मार्केट को कंट्रोल कर रहा है और डेली का डेली वो लोग जो है ये दाना, हरा चारा, सूखा चारा का रेट बढ़ा रहे हैं। तो पशुपालक भाई को हम यही बताना चाहते हैं कि आपके पास जो सा पशु है उससे आपको जो है घर से ही जो है आपको पैसा जा रहा है। लेकिन वही चीज़ अब अगर आप अगर कमर्शियल dairyfarm में देखेंगे, क्योंकि मेरा तजुर्बा है, मैं करीब 22 साल कमर्शियल डेयरी में था जहाँ पे करीब जो है एक एक फार्म में दस दस हज़ार जो है गाय होता था। वहाँ पे हर साल हम हम लोगों का कंपनी का जो है बहुत ज़्यादा मुनाफा होता था, क्योंकि जो सा कमर्शियल dairyfarm है वहाँ पे ये डेयरी बिजनेस को जो है साइंटिफिक तरीके से जो है वहाँ पे चलाया जाता है, क्योंकि उनके पास जो पशु है वो बहुत ज़्यादा दूध देने वाला पशु होता है। और आपके पास जो पशु आप पाल रहे हैं ये आप पीढ़ी दर पीढ़ी जो सा तरीका चल रहा है उसी तरीके से आप पशु पाल रहे हैं। तो आप जो पाल रहे हैं वो कोई साइंटिफिक तरीका नहीं है। आप सबको पता है जितना भी पशु मेला होता है वहाँ पे आप लोग भी देखते हैं, हम लोग भी सुनते हैं कि HF गाय एक दिन में 80 किलो दूध देता दिया है, या तो जो सा मुर्रा नस्ल का भैंस है वो एक दिन में करीब 35 किलो दूध देता है। लेकिन वही HF गाय जो आपके घर पे है वो 5 किलो दूध देता है, और जो वही गाय जो कमर्शियल dairyfarm पे है वहाँ पे एवरेज 60 लीटर दूध देता है। तो यही फ़र्क है, क्योंकि आपके पास एक मैं सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ। आपके पास जो सा पशु है, समझ लीजिए आपके पास 10 HF नस्ल का गाय है, और उस गाय जो है एक गाय जो है एक दिन में पाँच किलो ही पाँच लीटर ही दूध देता है, क्योंकि उस गाय का जो सा डीएनए है वो 5 लीटर ही दूध का डीएनए है, वो 5 लीटर से ज़्यादा नहीं देगा। तो आप चाहे उसका रेशन दुगना कर दीजिए, उसको बहुत ज़्यादा जो है अच्छा माहौल में उसको रखिए, लेकिन उसका डीएनए में जो सा 5 लीटर दूध है वो 5 लीटर ही आपको मिलेगा, आपको 6 लीटर दूध नहीं मिलेगा। लेकिन वो 5 लीटर दूध जो है आपका 3 लीटर हो सकता है। आप अगर उसका दाना, हरा चारा, सूखा चारा अगर कम कर देंगे या तो उसको जो सा मैनेजमेंट है उसमें अगर कमियां करेंगे तो वो 5 लीटर वाला दूध आपका 3 लीटर आएगा। तो मेरा कहने का मतलब है आपके पास 5 लीटर वाला दूध 10 है तो आप जो है एक दिन में आपके फार्म से खाली 50 लीटर ही दूध निकलेगा। तो वही 50 लीटर दूध को अगर 40 रुपया के हिसाब से अगर बेचेंगे तो एक दिन का आपका इनकम है 2000 रुपया। और वहीं 10 पशु को खिलाने के लिए कम से कम आपका 1500 रुपया का दाना, हरा चारा, सूखा चारा का खर्चा होता है। तो आपके पास हर दिन बचता है जो है 500 रुपया। उसी 500 रुपया में आपका मेहनत, आपका शेड का जो है वो किराया, बिजली का किराया, मेडिसिन सब कुछ उसमें जो है इंक्लूड है। वहीं जो सा आपका कमर्शियल dairyfarm है, कमर्शियल dairyfarm में एक एक गाय कम से कम 50 लीटर दूध देता है तो उनके पास अगर मान के चलेंगे कि दस गाय है तो दस गाय से वो एक दिन में 500 लीटर जो है दूध उनको मिलता है। वहीं 500 लीटर दूध को अगर हम अगर 40 रुपया के रेट के हिसाब लगाएँगे तो एक दिन में उनको बीस हज़ार रुपया का दूध बेचता है। और वहीं दस पशु को खिलाने में हम अगर ज़्यादा से ज़्यादा चार हज़ार रुपया भी अगर उसको अगर खिलाने पिलाने का खर्चा है, फिर भी उनको जो है सोलह हज़ार रुपया एक दिन का मुनाफा है। तो यही है इकोनॉमिक्स डेयरी बिजनेस का। आप दस गाय से एक दिन में पचास लीटर दूध पैदा कर रहे हैं, आप उसी में से खाली पाँच सौ रुपया आपको जो है जमा हो रहा है और वही चीज़ जो है कमर्शियल dairyfarm में दस गाय से पाँच सौ लीटर दूध पैदा कर रहे हैं और वो वो जो है सोलह हज़ार रुपया डेली इनकम कर रहा है। तो आपको इस पशुपालन व्यवसाय में अगर आपको अगर कामयाब करना है और आपका अगला पीढ़ी, अगला नस्ल को अगर इस बिजनेस को अगर कंटिन्यू करना है तो आपको ब्रीडिंग के ऊपर काम करना पड़ेगा। आपके पास जो ये पाँच लीटर वाला पशु है उसको आपको हटाना पड़ेगा। आपको जो है ज़्यादा दूध देने वाला जो सा गाय है वो गाय पालना पड़ेगा और उस गाय को जब आप क्रॉस कराएंगे तो जो जेनोमिक बुल है उस बुल का सीमेन अगर आप लगाएंगे तो उसका जो है कम से कम 80 परसेंट कैरेक्टर्स आपका जो अगले नस्ल आएगा पशु का उसमें वो आएगा। तो ये जेनोमिक बुल, कौन सा बुल का सीमेन आपको जो है यूज़ करना है, इसके बारे में मैं आपको बताते जाऊंगा। तो आज का जो सा टॉपिक था, आज का टॉपिक में मैं आपको खाली इतना ही कहना चाहता हूँ कि आपके पास जो पशु है पाँच लीटर है, उसको आप जो है निकाल दीजिए और ज़्यादा दूध देने वाला पशु आप पालिए। तो आपको भी जो है जैसे कमर्शियल dairyfarm जो है डेली मुनाफा का मुंह देख रहा है, तो हम उम्मीद करते हैं, हम आपको जो है ये भरोसा दिला सकते हैं कि आपका भी जो है ये डेयरी बिजनेस जो है मुनाफा में चलेगा और आप भी जो है जब आपको पैसा मिलेगा तो आप भी ये बिजनेस बहुत अच्छे तरह से करेंगे। धन्यवाद।